राजनीति में क्या चलता है क्या नहीं चल पाता है वो राजनेता जाने कि क्या सचमुच में इसका असर होगा उनके जो अपने समर्थक हैं रैली में, जो उन लड़कों के पीछे खड़ी भीड़ रही होगी। लेकिन ये सोच लेना कि नहीं ये तो फलां पार्टी के समर्थक हैं, वो आए हैं सिर्फ मुझे घेरने के लिए, एक राजनेता होने के नाते अगर आपको मालूम भी रहता है कि ऐसा कुछ चल रहा है तब भी आप उसे डील करने का तरीका थोड़ा पॉलिटिकल होता है। लेकिन यहाँ पर वो दिखा नहीं। लेकिन वो ज्यादा बड़े स्टेट्समैन है अंजना, आपसे हमसे वो जानेंगे, हम लोग पत्रकार ठहरे, हो सकता है उनकी अपनी कोई सोच हो इसके पीछे। लेकिन अंजना, आज मैं आपको और अपने सभी जो इस समय दर्शक देख रहे हैं उन सबको अपने गांव लिए चलना चाहती हूँ, क्योंकि अपने गांव की तस्वीरों के साथ मैं ये दिखाना चाहती थी कि क्या बिहार बदला, क्या उस समय जो बिहार था, आज जो बिहार है, जो कुएं से पानी भरने वाला बिहार आज क्या नल से जल पा रहा है जो कि वादा कर दिया जाता है, क्या किसानों को वो मदद मिल रही है। तो ये गांव है महुआ में, नाम है निजमा। ये रिपोर्ट दिखाती हूं मैं। बिहार की व्यवस्था और हालात को समझते हुए आज मैं आपको लेकर चल रही हूं अपने गांव की तरफ। जिला है वैशाली, लेकिन अगर हम सीट के हिसाब से देखें, लोकसभा सीट के हिसाब से, तो हाजीपुर के अंतर्गत पड़ने वाली विधानसभा सीट है। महुआ का इलाका और गांव का नाम निजमा। गांव घर के आंगन की जो बात होती है उसमें जो अपनापन होता है, लेकिन उसमें भी परिवर्तन हो जाता है तो फिर उसे भी समझना जरूरी हो जाता है। चाची, इंडा था यहाँ पे कुआं, कहाँ गया?
भरा गया।
कब से भरा दिया?
करीब हो गया चार पाँच साल।
और नल में अब हम देख रहे थे कि पानी आ रहा है घर में, कब से नल कब से घर में लग गया है?
करीब दो तीन साल से।
दो तीन साल से मतलब। और पानी आ रहा है उसमें?
हाँ हाँ हाँ, कंटिन्यू।
पानी आ रहा है। बिजली कितना आ रहा है?
बिजली बहुत आ रहा है।
आ रहा है बिजली
हाँ ठीक।
ट्वेंटी फोर आवर हाँ, ट्वेंटी फोर आवर बिजली आती है।
आ रहा है अब।
क्योंकि हम लोग पढ़े लिखे हैं और घर में बंद पड़े रहते हैं। आप इधर कुछ कीजिएगा तो हम लोगों को भी आगे निकलने का मौका मिलेगा।
ये पहले भी हमको बचपन में याद है क्योंकि पापा भी पढ़े थे तो मीडियम स्कूल से, मध्य स्कूल जो है उसके आगे बढ़ा है कुछ?
बढ़ा तो है।
हाँ,
हाँ, उसका मैट्रिक तक कर दिया गया जी।
मैट्रिक तक हो गया है वो। नौकरी करने का सोचिए, क्या बनना है
जी, नौकरी करने का सोच रहे हैं।
सोचे हैं, लेकिन यहाँ पर मिल जाएगा सबको तो अच्छा रहेगा ना।
अच्छा रहेगा, हाँ हाँ अच्छा रहेगा।
कहाँ से पढ़ी है मैं?
मेरा इग्नू से है।
इग्नू से है, ओपन यूनिवर्सिटी से की। अब क्या कर रही है?
अब अभी तो सिविल सर्विस का तैयारी कर रहे हैं।
सिविल सर्विस का तैयारी। तुम्हारा?
मेरा ग्रेजुएशन हो गया है।
हाँ, क्या करना है आगे?
टीचर बनना है।
टीचर बनना है, किस सब्जेक्ट का?
सोशलॉजी।
सोशियोलॉजी का सोच रही हूँ।
मेरा ट्वेल्थ हो गया।
ट्वेल्थ हो गया है, अब क्या करना है उसके बाद?
जी। अभी तो बीए करेंगे उसके बाद।
तुम किस क्लास में हो?
मैं तो सेवेंथ में हूँ।
सेवेंथ में हो, तुम क्या करोगी आगे?
यूपीएससी का करूँगी।
अच्छा, तुमको आईएएस ऑफिसर बनना है?
हाँ हाँ।
हाँ? पानी की दिक्कत यहाँ पर कभी रही नहीं क्योंकि जमीन के नीचे पानी मिल जाता है, लेकिन सिंचाई के लिए क्या ये पर्याप्त है?
सिंचाई के लिए यहाँ पर्याप्त नहीं है, क्योंकि यहाँ पे अगल बगल में नहर होना चाहिए था, जिससे हम लोग को आसानी से पानी मिल जाता, लेकिन यहाँ नहर की व्यवस्था नहीं है।
ये सब बोला जाता है कभी कोई?
बोला तो कई एक बार गया है, लेकिन कोई सुने तब ना। फिर भी है, यहाँ कुछ दूर में है, एक बोर्डिंग है, प्राइवेट की निजी है, उसी से हम लोग लेते हैं उसका, लेकिन फेयर लेता है, पैसा लेता है, है ना, और वही है।
अच्छा, तो उसके अलावा ये बताओ कि सब तो पढ़ाई लिखाई कर रहे हो यहाँ पे, है ना? तो स्कूल जो चल रहा है यहाँ पे वो ठीक है, बढ़िया है पढ़ाई उसमें?
ठीक नहीं है नहीं है।
नहीं है। यहाँ पे और क्या बन रहा है उधर?
मेडिकल इंस्टीट्यूट खुलने को है।
कितना दूर?
ये हम यहाँ से लगभग पाँच मिनट के फासले पे है।
होना क्या चाहिए और क्या, अगर इस बार जैसे गांव के हिसाब से अगर वोट देने जाइएगा तो क्या सोच के कि क्या किस चीज पर देना है वोट, किस बात पे?
रोजगार पे, विकास पे, हाँ, जो मतलब यहाँ
गांव में ही रोजगार चाहिए,
गांव में कम से कम अगल बगल में होना चाहिए, कम से कम दस बीस किलोमीटर के रेंज में, जो यहाँ का आदमी कहीं बाहर नहीं जाए काम के सिलसिले में।
क्या चाहिए इस बार?
बस रोजगार तो बहुत जरूरी है, नीड है, और जितने भी युवा हैं सब बाहर ही जा रहे हैं।
किसी भी क्षेत्र की तरक्की को अगर समझना है या ये समझना है कि कहीं काम हुआ है या नहीं हुआ है, तो उसके एकल गांव में अगर आप जाएं तो आपको बहुत हद तक संकेत मिल सकते हैं। मेरे इस गांव से जो संकेत आपको मिले वो इस इलाके के बारे में आपको काफी कुछ समझा सकते हैं। कैमरा पर्सन सैयद मोहसिन के साथ Sweta Singh, निजमा गांव, महुआ, बिहार, आज तक।